हेलो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं हूं माही और स्वागत करता हूं आपका Ab JeeTenge पर। पहली बार चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना, जुड़ जाना। सबसे पहले तो एक बात इंपॉर्टेंट कहूँगा कि जो लोग बिना आंसर की के रिलीज़ हुए, कट ऑफ रिलीज़ कर रहे हैं, उनसे थोड़ा सावधान रहें। वो फर्जी मामला है, ठीक है। जब तक बच्चों ने अपनी आंसर की नहीं देखी है, ये कट ऑफ पे कट ऑफ भांजे जा रहे हैं, इसका कोई मतलब नहीं, उनको छोड़ो। कट ऑफ से रिलेटेड एक बात बता देता हूँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो बात यह है कि अब जो आंसर की पहले पड़ी हुई थी वो भी हटा ली गई है, और आप क्या कर सकते हैं, अब objection रेज नहीं कर सकते। तो ऐसा कभी मुमकिन नहीं है, ये बहुत एक्सट्रीम केस हो जाएगा कि जब कोई ऐसा कर दे कि भाई अब हमने इतनी जो निकली थी वो निकल गई, अब हमने आंसर की वापस ले ली, अब जो भी होगा इसी के ऊपर रिजल्ट आएगा। नहीं, ऐसे दो चार लोग वीडियो बना रहे हैं कि अब यही होगा, objection नहीं होगा, जो भी अब है उसी पर रिजल्ट आएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो ये रिजल्ट क्या है, दोबारा से आंसर की अपलोड होगी। 28 तारीख तक कभी भी आंसर की अपलोड हो सकती है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। 28 तारीख तक आंसर की अपलोड होगी, 1 तारीख तक का उसका चांस है। आपको पूरा अधिकार है और आपका राइट है ये कि आंसर की आप देखें, उसके बाद objection रेज करें। अब ये हट गई है, बग की वजह से हट गई है, मैंने कल भी आपको बताया था, फिर बताता हूँ। तो ये री अपलोड होगी, ऐसी बात नहीं है ये नहीं आएगी। ये बहुत एक्सट्रीम हो जाएगा, मतलब दिक्कत, ये तो एक तरह से धोखा हो जाएगा ना कि हमने आंसर की दी थी, अब आप नहीं देख पाए तो अरे खुली नहीं रही है, देखेंगे कहाँ से। तो अभी वो री अपलोड होगी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल उसी के बेसिस पर रिजल्ट आ जाएगा। हाँ, रिजल्ट आपका 10-5 दिन लेट हो सकता है, जो 11 अप्रैल की डेट दे रखी थी उससे कुछ दिन लेट चला जाएगा रिजल्ट, लेकिन हमको रिजल्ट की टेंशन नहीं है। आप 10 की जगह 12 दिन लेट कर दो, बट हमको आंसर की देखनी है भाई। एक मार्च वाले बच्चों ने तो किसी ने अपनी आंसर की नहीं देखी, और जो ये फर्जी कट ऑफ बना रहे हैं बिना आंसर की के, उन पर ध्यान मत दीजिए। कट ऑफ हम भी बनाएंगे, लेकिन आंसर की आने के बाद जब बच्चे अपनी आंसर की देख लेंगे। तो मैं बता रहा हूँ आपको, थोड़ा सा अपडेट के लिए तैयार रहिए, आंसर की आएगी और दोबारा री अपलोड होगी, जैसे ही होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। जानकारी के लिए पहले जानकारी मिल जाए, इसलिए आप चैनल से जुड़ जाएं, ठीक है। Thank you very much.